तो आज की ये रेसिपी है चिकपीस कटलेट की काबली चने से बनी है ये कटलेट और बहुत ही है तो चलिव रेसिपी की तरफ यहाँ पे काबली चने को बने उबाल लिया है अब इसे Mixerस z lég में डाल के बीना पाने डाल या ही पीस लेना है फिर यहां पे हम डालेंगे बारी कटी हुई हरी मिर्च, इसके बाद हम डालेंगे थोड़ी से धनिया की पत्ते और यहां पे मसाला डाला अद्रक लसंग, जीरा और काली मिर्च का, फिर यहां पे डालेंगे हल्दी पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर और थोड़ा से यहां डालेंगे चाट मसाला, अब यहां पर मैंने डाल दिया है कसूरी मेथी थोड़ी सी और स्वाद अनुसार नमक, अब सभी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेना है, और मिक्स करेंगे जब तो देखेंगे कि वर बाइंडिंग आ रही है या नहीं, अगर नहीं तो फिर एक आल अब चोटा सा एक पोर्शन लेना है, बॉल बनाना है निम्मू के साइज के जितना तो अच्छे से यह राउन कर लेना है, अब यहां पर हतेलिय के बीच में आसे रखके फ्लैट कर लेना है और एजचे को स्मूध कर लेना ऐसे तो यहां पर आप चाहें तो ऐसे भी रख सक तो सारे कटलेट को ऐसे ही रेड़ी करके रख लेना है तो यह रेसिपी बहुत ही हल्दी है आप चाहें तो इसे फ्राइ भी कर सकते हैं और आप शेलो फ्राइ करेंगे तो इसका रिजल्ट जादा अच्छा आएगा और यह बिखरेंगे भी नहीं तो पैन को क्या करना है गर् हमें एक एक करके सारे कटलेट को रख देंगे जितना एक बार में आजाए चार से पांच तो यहां पर मैंने पांच कटलेट रख दिये हैं और थोड़ा इसे अब सिखने देंगे फ्लेम मीडियम ही रहेगी जादा हाई भी नहीं करना एकदम लो भी नहीं रखना तो जब इस तरफ से यह सिख जाए तो इससे पलट लेंगे और फिर दूसरे साइट से भी पकाएंगे और थोड़ा थोड़ा ऑइल यहां पर डालते जाएंगे तो कावली चैने में अच्छे गासा यह तेल एब्जॉब करता है तो इसलिए पहले ही जादा नहीं डालना है थोड़ कर देना